हलो स्टुडेंट्स वेलकॉंग हेर अगेन ओन माई चैनल जानकरी हित मैसेल्फ हित अभिलाशी शर्मा एक वार फिर आपके साथ अकाउंटेंजी का बहुत इंपोर्टेंट एंड टेकनिकल आस्पेक्ट जिसकी हम बात करेंगे डाइज डेबिट नौट एंड क्रेडिट प्रेडियो ये स्टुडेंट्स वावन वेरी इंपॉर्टेंट एलर्ट फर वॉर्स वावड वां तुसे डायद शीदा वीडियो फुल स्क्रीन टौंदर्सेंगें इन एफ्टिव ए अगर सारे कॉंटेंट को सही धंसे देखनें समझनें क्योंकि रिटन कॉंटेंट होते तो उसको full screen करकर देखें वीडियो को चाहे आपके पास mobile हो जा फिर आपके पास PC या laptop कुछ भी यूज़ कर रहे हो सीधा वीडियो on full screen Second alert is that सीधा complete video to get complete content and knowledge पूरा ग्यान लेना है तो पूरी वीडियो देखें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा स्टुडेंट्स बात करते हैं मैंने बोला के द्राविट एंड क्रेडिट नोट बहुत हार source documents होते क्या है आज का topic हम यहीं से शुरू करते है स्ट्रोत दस्तावेज क्या है ये All documents which sports are transactions for recording are called source document बहुत important बात है जो मैं बात कर रहा हूँ इसको ध्यान से समझें सारे ही documents कागस पत्तर दस्तावेज जो business में या किसी organization में हर type की transactions को record करने के लिए use किये जाते हैं उस recording का जो base बनते हैं जो कागस पत्तर उनको हम source document कहते हैं अब बात ध्यान से समझो business में जो business का head cashers या कोई भी competent employee है जो सारा account maintain कर रहा है सारे हिसाबता को देख रहा है अब उसके सामने तो ना तो वस्तों को ना तो sale किया जा रहा है ना purchase हो रहा वो कहाँ बैठ के करता है वो कोई sale purchase unit पर नहीं बैठा होता उसको तो documents provide के जाते हैं कि इन documents को recording करो accountancy का सारा हिसाबता पूरा करो as a double entry जो rules होते हैं उनको follow करते हुए तो उस time जो documents उसके सामने रखे जाते हैं जिनको देखके वो different type की recording करता है उन सभी कागस पत्रों को उन सभी दस्तावेजों को हम source document कहते हैं समझे लगा? these documents proves the origin of the transaction इन सभी कागस पत्रों को या दस्तावेजों को देखकर पता चालता है जो lane dayन है उसकी उत्रपती कहां से होई मतलब क्या है lane dayन? कब का है ये? these documents indicates the nature, date, amount and parties involved in transaction किसी lane dayन में कौन सी parties involved थी? किस type की transaction है? date, amount कैसा है? वस्तो की quality के बारे भी भी हो सकता है लिखना लिखा भी कौन सी वस्तो है it is a written proof of the transaction ये किसी भी transaction का किसी भी lane dayन का एक written proof होते हैं source document समझ लगी मेरी बात ऐसे नहीं accountant बैठे भी अपने आप कोई बोल देगा, लिख देगा, no they have authenticated approved कुछ important books की बात करते हैं जिन में recording करते हुए जो document, source document के रूप में use होते हैं, वो कौन-कौन से हैं जैसे बड़ी important substitute book होती है cash book, cash book में हमने पता है कि वहाँ एक column होता है watcher number वही तो source document है तो source document जो cash book लिए required होता है cash memos और cash watchers जब भी cash की payment होती है जब भी cash की payment होती है जब cash receive होता है तो उस हालत में एक voucher पे document पे sign करवाय जाते हैं कि इतने पैसे दिये जा लिए वो cash voucher है उसी को देखकर उसका number डालकर cash book में recording करते हैं जो cashier होते हैं second substitute book आपके सामने है purchase book purchase book में आपके ने देखा हो कि वहाँ लिखा होता है invoice number तो invoice number के साथ एक word लिख रहा है inward क्योंकि जब purchase करते हैं तो goods business में आ रही है जहांसे वस्तुएं purchase की थी supplier से उसने एक invoice दिया होगा जिसको bill कहते हैं सथारण भाशा में तो उस bill का जा invoice का एक number होता है क्योंकि वस्तुएं आ रही है तो हम उसको समझने के लिए दोनो टाइप के invoice में difference करने के लिए इसको inward invoice कहा देते है inward invoice from supplier जिसने वस्तुएं हमें supply की थी जिससे purchase की उस invoice का भी number होता है that is also source document purchase return book इसका जो source document है वो debit note इसके वारे में हूँ आज बात करेंगे sales book sales book का जो source document होता है वो भी एक invoice ही है उसका नाम differentiate करने के लिए outward invoice कहते है क्योंकि जब sale करते हैं तो business customer को एक invoice card कर देता है जिसमें सारी detail लिखी होती है कौन-कौन सी वस्तुएं किस rate में sales की है तो उसको outward invoice कहते है वो भी source document है उसको देखकर ही recording की जाती है sales return book का जो source document है वो है credit note आपको credit note के बारे में और debit note के बारे में हमारी वीडियो का आज का main हिस्सा है उसमें discuss करेंगे journal proper का जो source document है वो transfer vouchers है different type ते जो दूसरी type की entries होती है वो सारे के सारे vouchers एक source document के रूप में काम करते हैं जो इन सभी subscribe books 5 को छोड़कर अलग सी जो ओर entry है जो general proper में आती है तो students बात करते हैं आज के topic की सबसे पहले मैंने बोला आपके debit note क्या है जो हमारा आज का major issue है it is a source of recording source की बात करने वही साधन है यह किस चीज़ का recording का accounts से related जो हिसाब उताव record करने उसका साधन है कौन debit note for purchase return books यह कौन सी return book purchase return book का source document है debit note it is a document sent by a business to the person to whom goods are returned यह ऐसा कागजपत्य दिस्तावेज है जो उस business उस supplier को भीजा जाता है जिसको purchase की हुई वस्तुने return की जा रही as a documentary proof debit note साथ में भीजा जाता है इसमें होता क्या है क्यों भीजा जाता है it is an intimation to supplier supplier को यह सूचना देनी होती है that his account has been debited with the value of goods return कि जितनी वस्तुने उसको वापिस की जा रही है उतनी वस्तुन के मुल्या के साथ उसके account को हमने अपने account में debit कर दिया है और due to any other cause जा किसी और कारण कारण अगर supplier के account को debit की है तो भी debit note भीजा जाता है debit किया करने का मतलब समचो जब किसी से purchase करते हैं तो entry होती है purchase account debit to supplier उसका नाम होता है मालो हम उसको वापिस कर रहे है तो supplier account debit to purchase return ये ध्यान रुको तो हम उस supplier के account को debit करते हैं तो ये उसको एक information देनी होती है documentary proof के रूप में कि उसको वस्तुने की वापिस वेजी जाती है वस्तुने कोई nux होता है outdated हो चुकी है उसकी due date हो चुकी है कोई accidental कारण के कारण वो damage हो गई है तो वस्तुने वापस कर दी जाती है जो purchase की हुई है तो जब उसको purchase return करते है तो साथ में एक documentary proof भेजते है that is debit note which is intimating the supply that his account has been debited उसको ये सूचना दी जाती है कि उसके account को debit कर दियागा with the help of debit note he can record the transaction in his books as a documentary proof next one format of debit note debit note होता कैसा है सबसे पहले कुछ main बाते यहां सबसे उपर जो मैं बता रहा हूँ यहां तो जो debit note त्यार करने वाला business house है वो अपना address लिखता है और यहां पर to करके उस firm का address लिखा जाता है जिसको debit note भेजा जाता है supplier को और फिर एक पूरा format बन जाता है एक example लेते है सबसे पहले debit note का format देखे debit note यहां ladies selection the mall shimla मालू हम है यह हम debit note त्यार कर रहे है ladies selection the mall shimla यहां बहर हमारा phone number fax number, email यह आपको पता होते हैं साथ में यह बड़ा important चीज़ है invoice number 224 यह 224 नंबर invoice के साथ कुछ वस्तुएं purchase की होंगी अब उन्हीं वस्तुओं को वापिस कर रहे है ऐसे purchase return इसलिए उस invoice के number को ऐसे reference लिखना जुरूरी है ताकि वहां से check किया जा सके तब वस्तुओं का price क्या लगाया था कौन सी terms and condition थी जब वस्तुओं को purchase किया था उसका reference number लिखे जा जाता है तो debit note का अपना number हो गया जैसे 303 है जहां पर date आ जाएगी यहां पर 2 जिसको हमने debit note भेजना है जैसे यहां message, chopra, garments, kangra वालों को भेज रहे हैं तो उसका नाम आ गया इसके साथ साथ में लिखा जाता है clear रूप में आपके account को हम debit कर रहे हैं इन वस्तुओं की value के साथ जो नीचे लिखी गी है साथ में reason भी बताया या क्यों वापस कर रहे है 2 purchase return क्योंकि purchase debit होता है तो purchase return credit 10 and 20 that is quantity, lady suit, cotton suit इसको, इसका matter नहीं है वो जैसा business होगा वो वस्तुओं आ जाएंगी trade discount था तो वो भी minus हो जाएगा अगर purchase पर trade discount था तो purchase return पर भी trade discount minus होगा वो minus किया तो net value बनगी जैसे यहाँ पर है 10,350 जैसी transaction होगी उतनी value बन जाएगी नीचे वो ladies selection वाला जो कोई partner है, manager है, वो यहाँ sign कर देगा यह authenticated एक document हो जाएगा source document for those things, for those goods which are going back as a return एक बड़ी important चीज़ आप देख रहे होगी छोटी सी चीज़ है E and O E बहुत सारे लोग इसको ignore कर देते हैं, भी इसका भी मतलब होता है हर invoice पे, हर debit note, credit note पे ऐसे documents पे ऐसा लिखा होता है E and O E, पहले इसका मतलब होता है पूरा abbreviation, जो word है अगर full form बनाए, तो क्या है error and omission expected गलती और भूल की संभावना है Yes, अगर कभी कुछ इसमें गलत लिखा जाए, तो इसको proper check कर लिया जाए, ये एक indication होता है, कि अगर गलती हुई, तो जान भुझके नहीं की, एक clerical mistake है, हो सकती है ऐसा लिखा होता है documents में कि जान भुझके कोई गलती नहीं की जारी, किसी भी document में, ऐसा, इसलिए यहाँ पर भी ये लिखा हुआ है अब देखते हैं debit note कहां use करते हैं, जब purchase return book बनती है, मैंने बोला कि जब हम purchase return कर रहे हैं, तब debit note त्यार होता है, purchase return book का format देखो, date, particular, ये है debit note number, इसको यहाँ mention किया जाएगा, जैसे हमारा वो purchase return book से related question होते हैं, specifically, वहाँ पर ये clearly रूप से हम इसको apply करते हैं next one, अगर दूसरा source document की बात करें, जो हाँ हम discuss करेंगे, वो है credit note, अगर debit note clear है ना भी, उसकी ही कड़ी है आगे credit note अब जिस व्यक्ति ने मालो हमने वस्त में वापिस तो भेज दी, हमने debit note भेज दिया, कि supplier को बोला, कि आपको अपने account में हमने debit कर लिया, इतने amount के साथ अब जिसको वापिस भेजी है, उसने हमें credit किया जा नहीं किया, हमारे पास documentary proof क्या है उसने वो amount adjust कर लिया जा नहीं yes, उसका documentary proof as a source document क्या होता है credit note आओ, देखें क्या है it is a source of recording for sales return book yes जब हमने purchase की थी तो किसी ने तो sale की, तो supplier है, जब भी कोई businessman, sale की हुई वस्तुए अपने customer को उसने sale कर दी, वापिस प्रापत करता है तो उसके लिए वो sales return होता है it is a document issued by seller to the buyer or customer ये वो document है जो seller दोवारा, बेचने वाले दोवारा, buyer को, खरीदने वाले को या अपने ग्रहा को दिया जाता है who return goods जो वस्तुओं को वापस भेजता है जिसने वापस भेजी उसके लिए तो वो purchase return था परन्तु जब अगर हमारे पास वापस आई तो हमारे लिए वो sales return है क्योंकि हमने पहले sale की थी along with debit note जब goods उसने वापस की थी तो उसने वापस की थी with debit note तो अब हम उसको information देंगे क्या देंगे उसको यह सूचना दी जाती है कि उसके account को इतने amount के साथ credit कर दिया गया उन वस्तों की value के साथ या जो वापस की है या जो आधी damaged थी जो inferior quality थी या invoice में कोई गल्थ calculation थी उसके कारण अब आपके account को हमने credit कर दिया है यह उसको information दी जाती है ध्यान रखना customer को या buyer को clear हो गया यह है credit note credit note का format देखें क्या है credit note उपर लिखा हुआ है यह उसका number आगया 34 यहाँ पर credit note त्यार करने वाली business का अपना address होता है यह सारा यह उसी का address है साथ में जब ध्यान रखो जब sale return हो रही है sale की थी तब उसका कोई bill वी तो होगा ना तो उस invoice number का reference लिखा जाता है तांकि पता लग सके तब rate क्या थे जब sale return हो रही है तब भी same conditions होनी चाहिए term and condition discount है या नहीं है वो सारा same होना चाहिए उसको देखने के लिए उसका reference number लिखा जाता है invoice का इसके इलावा इसमें एक reference number होता है debit note क्योंगी credit note त्यार किया जाता है जब debit note और goods वापस आ जाती है तब जो supplier है वो अपने customer को बताता है कि आपके account को credit कर दिया गया उसको as a source document वो credit note भेजता है two messages यहां पर उस firm का नाम आज़ता है जिसको भी credit note भेज रहे है साथ में लिख दिया we are crediting your account with the value under mentioned goods returned by you for the reason stated below हम आपके account को credit कर रहे है उन वस्तों के कारण जो आपने हमें वापिस भेजी है और साथ में कारण बताया गया क्यों वापिस भेजी है मालो यहां पर उसने ये दोनों type की वस्तों वापिस भेजी वो कुछ भी हो सकती है जैसे यहां crossing tablet है tables है इसके इलावा crossing tablets हैं और साथ में कफ सिर्प है उनकी value बन रही है इतनी बीच में से trade discount माइनस किया net value है 8100 साथ में reason देखो ली इसका है being the outdated goods sent मालो वस्तों आउटडेटर हो चुकी थी प्रानी हो चुकी थी उनको वापिस भेजा है clear reason साथ में लिखा होता है for medicine kingdom उनका जो partner है manager है जो competent employer या वो यहां sign कर देगा साथ में वही o and e o e भूल चुकी संभावना है yes गलतियां हो सकती है error and admission expected आपको आपको आई है यह था credit note credit note का use होता वहाँ है sales return book में yes क्योंकि जब sales return होती है तो भी तो credit note है वो भीजा जाता है date अब देख रहे हो परफॉर्मा sales return book का particular यह है credit note number इसको यहां mention किया जाता है जो भी credit note उस transaction का होगा laser folio amount remarks यह sales return book का परफॉर्मा था जिसमें credit note क्यूज हो रहे है so students पात जब हम यह जान चुके है तो जल्दी जल्दी बात कर रहे है दोनों में difference क्या है पहले debit note की बात करेंगे फिर credit की एक पहले ही बता दूँ मैं आपको फॉर्थ नंबर देखो use of blue ink तभी तो मैंने इस वो blue color में बनाया भई debit note blue ink से बनता है एक परंपरा चलिया आ रही है और credit note use of red ink वो red ink से हमने भी red में बनाया तो आखो differentiate करते है जब debit note प्रापत हो जाता है तो supplier अपने customer को credit note भेज़ देता है इसमें तो old है आपको पता ही है बिलकुर reverse इसमें अब supplier कस्टमर को information देता है कि आपके account को हमने credit कर दिया गया है जो आपने sales return की जितने की वो वस्तों है थर्ड source document for entries in purchase return और return outward book एक ही होती है क्योंकि return out means return कर दिया बाहर चला जा बाहर तो भी जाएगा न जो purchase किया था so the same name is purchase return and purchase return outward बहुत हर same books इनके लिए ये source document होता है debit note और sale return book और return inward book के लिए source document क्या होता है credit note ये धिया डखना red और blue उनका मैं बता चुका हूँ fifth difference देखे इनमे usually debit note doesn't follow credit note debit note credit note के बाद आमतर पर नहीं मेजा जाता तभी पहले credit note मिला फिर debit note generally ऐसा नहीं होता जबकि debit note के बाद credit note send किया जाता है generally ऐसा होता है ये धियान रखना दोनों में ये difference है पहले debit note भीजा गया फिर दूसरी तरफ से credit note भीजा गया this means debit note credit note के बाद generally नहीं भेजा जाता जबकि credit note debit note के बाद भेजा ही जाता है having information of goods returned इसका debit note का मतल होता है कि हम goods वापिस कर रहे है इसकी सूचना होती है serves acknowledgement of goods received इसमें इस चीज़ रहेंगे एक रहेंगे प्रापती रसीद मोलते है इसको acknowledgement slip को या acknowledgement को इस चीज़ की सूचना होती है कि goods प्रापत कर ली गई है वही वापिस ओके ये भाइन के बीच में difference so students I think the whole concept is quite clear वीडियो के जिस हिस्टे का कोई concept क्लियर नहीं उसे हिस्टे को दुवारा देखे complete screen वीडियो देखे और पूरी screen पर देखे ये बहुत ज़रूरी है content को समझने के लिए इस चैनल पर अलड़ी बहुत सी वीडियो है commerce से लिटर बहुत से subjects पर और बहुत सी आती रहेंगी so आप मेंसे जिनोंने भी इस चैनल को subscribe नहीं किया subscribe करें bell icon पर click करें तो आपके आपको पहले ही notification मिल जाए के कौन सी नई वीडियो आ रही है you will get maximum here on जानकारी heat if you will do this तो thank you very much